ब्रेकिंग न्यूज़, जी हाँ, उत्तर प्रदेश की SamajwadiParty सरकार में हुए रिवर फ्रंट घोटाले मामले में सोमवार को बड़ा एक्शन लिया गया है। मामले में उत्तर प्रदेश समेत कई जगहों पर छापेमारी की गई है। यह छापेमारी CBI लखनऊ की एंटी करप्शन विंग की ओर से की गई है। लखनऊ के अलावा नोएडा, गाजियाबाद, बुलंदशहर, रायबरेली, सीतापुर, इटावा, आगरा समेत कई जगहों पर छापेमारी जारी है। आपको बतला दें कि बीते शुक्रवार को रिवर फ्रंट घोटाले मामले में 190 लोगों के खिलाफ एफआईआर दर्ज की गई थी। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक सोमवार को एसीडब्ल्यू ने उत्तर प्रदेश के अलावा राजस्थान और पश्चिम बंगाल में करीब 40 जगहों पर एक साथ छापेमारी की है। आपको बतलाते हैं आखिर क्या है रिवर फ्रंट घोटाला। रिवर फ्रंट घोटाला एसपी सरकार के कार्यकाल में हुआ था। लखनऊ में गोमती रिवर फ्रंट के लिए एसपी सरकार ने 1513 करोड़ रुपए मंजूर किए थे। 1437 करोड़ रुपए जारी होने के बाद भी मात्र 60 फीसदी काम ही हुआ। रिवर फ्रंट का काम करने वाली संस्थाओं ने 95 फीसदी बजट खर्च करके भी पूरा काम नहीं किया था। आपको बतला दें कि Gomti Riverfront के निर्माण कार्य से जुड़े इंजीनियरों पर कई गंभीर आरोप हैं। इंजीनियरों पर दागी कंपनियों को काम देने, विदेशों से महंगा सामान खरीदने, चैनलाइजेशन के कार्य में घोटाला करने, नेताओं और अधिकारियों के विदेश दौरे में फिजूल खर्ची करने सहित वित्तीय लेन देन में घोटाला करने और नक्शे के अनुसार कार्य नहीं कराने का आरोप है।